हेलो नमस्कार साथियो बहुत बहुत स्वागात है आपके अपने चैनल रेलवेज क्रेकर्स में आपका फ्रेंट्स एच्पी डबल सी एचार टी सी कंडक्टर का एक्जाम उन्नी सपरेल को है तो पार्ट त्री मैं लेके आ चुका हूँ जिस पे जीके के टॉप टूंडर प् के लिए कि इतना मैं बता रहा हूँ ठीक है तो आप अगर पूछना चाहोगे कि सर ये सिर्फ हिमाचर पर्देश के एच्पी डबल सी एचार टी सी कंडक्टर के लिए है क्या लेकिन मैं आपको बता हूँ फ्रेंट्स एच्पी पुलीस हिमाचर प्रदेश के जो पूलीस माद आएगा वीडियो तो चलिए फ्रेंट्स वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं तो इक इताक दो पार ड वांडिए है पेले पार्ट में आपको दौन को से प्लस तो महादमन आते हैं, नेक्स विशन लद्दाः को किनौर में किस नाम से पुकारते हैं, तो लद्दाः को किनौर में मोने नाम से पुनत पुकारते हैं, नेक्स विशन कुलुराजी के किस स्थान को छोटी काशी कहा जाता है, तो निर्मंड को छोटी काशी के ग्रूप में स्थानांतिर्ट किया था लॉड डंभावजी नेक्स कूशन देखते हैं लॉड डंभावजी नेक्स कूशन निर्मंड और आनी तहसील कि जिले में स्थेपन तो यह दीखी कुलू जिले में स्थेत हैं गड़ कुफर, जील, पांगी का चंबा जिले का, कांगडा रियासत को अंग्रेजों ने किस वर्स अपने अधीन कर लिया था तो 1846 में, उना का पुराना नम क्या था तो जस्वान दून, हमीरपुरी जिले के किस स्थान पर हर्बल, गार्डन, सिदे तो नेरी में, मिया जिप्पु का संबन्द की राजा के काल से है, तो दसेन के काल से है, मेंडी सियरासत से, बिलासपुर नगर की स्थापना किस ने की थी, तो बिलासपुर नगर की स्थापना दीप चंद ने की थी 1644 में, गोर्खो ने हिंदूर नालागड की सासा को होशियार पुर भगा तो देखे, फ्रिंट में मुझे कुछ भाहिर इन मोलता है, कि सर थोड़ा स्पीड कम करके बताईएंक क्योंकि देखिए मैं ज्यादा वीडियो को लंबा नहीं करता ना चाहता क्योंकि आपको भी एकजान की प्रेपरेशन करनी होती है तो इसलिए मैं ज्यादा वीडियो को लंबा नहीं करता वीडियो को शॉर्ट एंट स्वीट वीडियो में बनाने का कंवर्ड करने का के जिले का दर्जा किस मुख्य मंतरी ने दिया था दौक्टर यश्वन सिंघ परमार में लाला यह राजपत राय हिमाचल प्रदेश के किस जिले में बंन थे तो फिन नहां जिले में नाहन जेल में, पुछा गयाता है हिमाचल प्रदेश को देश के 18 राज्य के रूप में दर्जाद देने ये घोजना सिमला के क्रिज में पर किसमे की दिधुर्ट सिंदरा गांधी ने, देखें हिमाचल प्रदेश जो हिमाचल डिवस कमना जाता है, 15 अपरेल को परतिवर्स ह हिमाचल प्रदेश की पहली प्रतम महिला राजपाल कॉन थी फिर्ट शीडा कॉल आजाद हिंद फॉज में की से शेरे हिंद कहा जाता है फिर्ट ये हरी सिंगो को शेरे हिंद के नाम से जाना जाता है या मंडी जिला के रहने वाले थे हिमाचल अतीत वर्तमान और भविष एक जहलक के लिखा कौन एवेंट देवराथ चर्मा अगर आप हटी डबलस्ती का हर्टी सी का अग्जाम अगर कभी भी देना चाहोगे क्लेशलिय्ट से when जेना उतिष इसका मैं आपको प्लेलीस में जा करके जरूर देख लीजेगा हिमाचल परदेश के ऐसके कांगरा देखें मषोर की बयूंपा मत कहां पर ही ताउस अटा स्काजाह में स्पिति में शिप्की परवक्स चोटी, हिमाचल परदेस कौन से जिले में सिते, तो किन और जिले में उचाई 6608 मिटर, हिमाचल परदेस वन निगम की स्थापना कप की गई थी, तो 25 मार्च 1924 को की गई थी, हिमाचल परदेस में बिरोजा फैक्टर दिया कहां पर है, तो बिलासपूर चमबा घाटी का दूसरा नाम क्या है, तो जुग्रावी घाट, कसोल गर्म पानी का चस्मा कहां पर है, तो कुल्लू में है, कसोल गर्म पानी का चस्मा, कुमारवाह जील, किस जिले में है, तो मंडी जिले में कुमारवाह जील है, गेफांग, ग्लेशियर, हिमाचल परदे प्रस्ता के राजा द्वार नगर कोड को पराजित करने के बारे में भी कहा गया तो हर्सवर्दुन को चौपाल, जुबल और रावी घड, छेतरों में गोरखाओं के बिरुद अभियान का नित्री तो किस ने किया था फ्रेंट तो जेम्स बेली फ्रेजर ने हिमाजल प्रेजर के बिरासपुर जिले की दार्वी जो घाटी है किन्दू पहाड़ीों की श्रकलाओ के बीच फ्रेंट बहादुर परपूर श्धार और बंदला धार में शिमला पास्टन प्रेजरेंट के लिखा कौन फ्रेंट तो एडवर्ड जेवाक में हिमाजल प्रेजर का जन घना तो कितना था तो 34 प्रति वर किलोमेटर जन संक्या 19 लाख इकाइज सेगड़ा है तो 19 लाख बीज़र 294 रवेंदर नाठ टैगोर और सुभास चेंदर बोस कुछ महिनों के लिए कहां ठहरे हुए थे तो डलहोजी में नोराह रिचर्ड का संबंध की स्थान से याथ अंड्रेटा से कांगडा में हैं हमेचल प्रति हिमाजल प्रदेस में से प्रथम राष्पती विद्पतक विजयता कौन है प्रतों गंगभीर सिंग सेंट्रल रिसर्च इंस्ट्टूट अर्था CRI कहां प्रतों तो कसौली में सवलन में हिमाजल प्रदेस में से प्रथम राष्पती विद्पतक विजयता कौन है प्रतों गंगभीर सिंग Central Research Institute CRI कहा पर तेफिन, कंसौली में, काली बाडी मंदिर हिमाचल परदेश के जीले में, सिदेफिन तो शीमला में, कांगडा घाटी के के किस मंदिर को हिमाचल परदेश का अलोरा कहा जाता है, तो मश्रूर रोक कट मंदिर को, के ल सेटी कौन तेफिन, हिमाचल परदेश के ने बासे एक अमेरिकी धर्म परदेश, क्रिशि विश्विदाले, पारभबूर के कुलपती कौन है, तो हिमाचल परदेश के राजिपाल, हिमाचल परदेश के धरोहर गाउ परागपूर की किस महिला ने 300 वरस पुराना घर इस धरोहर गाउं के लिए दान किया था तो भाविश भागवानी पर निर्पर करता है पर्ण डॉक्टर वाई एस परमार। चेतर फ़ल के दिरिश्ट्री से हिमाजल प्रदेश में सबसे बड़ा और चोटा सबसे चोटा विधान सबा निर्वार्दन चेतर जोना कौन से अतन लाहौल स्पिती और शिमला। हिमाजल प्रदेश सचीवाला के पूराने भावन का क्या नाम है अलेस एलर्स सली मढ़ी नामक स्थल किसके समीब था तो ये रोतां के समीब कुलू जीले में। टिमबर ट्रेल दुरगटना रूपवे कि स्थान पर थी तो परवानू के निकट। लॉड इलगिन एलगिन कहां दफनाय गया था धर्मशाला में। आप बादशीत में एक शहर विश्यष और अपने वास्तविक नाम से बजाय पर पापा नगरी संग्या से अभीत किया जाता है इवस्चाल कहां पर धर्मशाला के पडोस में। हिमाचल परदेश के फ्रंटियर कांधी के रूप में कौन जाने जर्फें तो बज्यू राम को। हैंग ग्लाइडिंग के लिए प्रसिद बिलिंग घाटी किस तहसिल में तो बैजनात तहसिल में। कुछ पच्चे मुझसे यह पूछेंगे कि सर यह जो ना हर इंजाम में के लिए प्रिपरेशन कर सकते हैं इससे जी हां अगर आपको में बात करूँ फ्रिंट से वर्ल्ट की किसी भी एक्जाम वर्ल्ट की एक्जाम होते हैं तो कम से कम दो से तीन प्रश्ण भी हिमाचल प कंद कि पाल्य पंच होरा देता जनी ने कितना दं रखा गया था 50 मिल्ट कर्म प्रकास ने इमाचल प्रदैशं में 26 सरोजगा योजना की अंटर्म किसमीज से यह करने ौरंप कियन कज्सी से नाहन संदद लिता फैंगला करें यह कुछ तो मृंड 1878 में नालागड के लोगों ने किसकी अत्याचारों के विरुद विद्रोव किया था, वेंट गुलाम कदिर खान के विरुद विद्रोव किया था, संत रोजा और मेरी कोजा किस फल की किसमे है, वेंट पलम की किसमे है, भूतपुरों विलासपुर रियासत के कौन सा सासक महत किस जिले में सराधिक धान की फसल भोई जाती है तो कांगड़ा जिले में ठीक है रामु वजीर और साहव अमिर्थ सिंग वजीर किस रियासत से संबंद रखते हैं तो कहलूर रियासत से कांगड़ा की राजा सोने 1667 में विलाजपूर के किस राजा को नादौन में जहर दिया था फ्रेंट तो दीप चंद को धारमे किस थाल मटन सिख्ध किस जिले में है फ्रेंट तो हमिरपूर जिले में अयरुबेद विभाग ने मंडी जिले में किस स्थान पर हर्बल गार्डन स्थापित किया था तो जोगिंदर नगर में नादौन किस वर्थ उक मंडल बना था फर 25 तरिफी में किस अफसर ने वाइल्ड फ्लावर हॉल को जो अब कुफरी के निकट एक प्रसिद्ध प्रटक होटल है को अपना ग्रिस मकाली न आवाज बनाया था लौड किचनर ने डोडरा कौर कहां परतिजफट थे शिमला जिले में भारतकिस राश्चुपती ने शिमला स्थित राश्चुपती निवास का नाम बदल कर इंडियन इंस्टिट्यूट आफ एडवान स्टडी किया है तो डॉक्टर एस राधा कृष्ण ने 1788 में सुजानपूर टिहरा को कि नीव किस ने रखी थी अभाय चंद ने जस्वान राज्य की राज्यानी कहा से थे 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 राजपूरा में कुलू जिले को हिमाजल परदेश में कब मिलाया गया थे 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 1966 में महासु जिले को किस तहसिल से किस नौर बनाया गया था तो चीनी तहसिल से ते केलांग में पहला प्राचमी विद्याले 1861 में कितने खोला तरफन जर्मन पादरी हाइट के द्वारा ठाकूर हजारा सिंग सिवितंत सुतंतरता सेनानी कीज जिले में सम्मंदि तरफन तो उना जिले में पाल प्रत्यक लगाने वाला कुलू कांतिम राजा कौन थारफन तो कैलास पाल महतपूर गग्रेड अंब और काला अंब में से कौन सा अध्योगिक शेतर उना में नहीं है तो काला अंब सिर्मोर जिले में अंग्रेजो दरा नाग चला डखेती कांट मंडी में दो लोगों को फासी दी गई थी उसका नाम क्या है सूरजन और निधान सिंग चग्गा हिमल सिवाचल सिमला जिले में एको टूरिजम सर्किट किन किन स्थानों के बीच हैफन मांदली से डोड़रा को और के बीच स्पिती का सब्दिक अर्थ क्या हैफन तो रत्म भूमी गुरू कोविं सिंग और बिलासपूर हिंदूर एवं गडवाल की राजाओ के बीच 1686 इस्वी में लड़ाई कहां पर हुई थी भागानी चाहिर में भीम कोड किसका प्रणाम है तो कांगडा जिकी लेका नैना टिककर कहां पर सिर्म और में स्पिती के बारे में यह कसान किसका है यह स्थान मनुष्य के योगिन नहीं है फिर्ट यार किपलिंग का नेक्स्ट क्वेशन देखते हैं जब मुहमद बिन तुगलग 1337 इस्वी मे मंगल और नामक स्थान पर किस रियासत की स्थापना की तो मंडिर रियासत की राविगड का कि ला सिर्म और के किस शासक ने बनवाया था फंट वीर प्रकास ने लाहौल स्विती जिले की कितनी प्रतिज़त जनसंक्या नुसुची जनजाती स्थी सदमादी था तो 33% जनसं अधिन सरकार के परतम प्रधान मंतरी मुख्य मंतरी कौन थे फंट सूरत राम प्रकास 15 अगास 19-47 को बने थे हैं कंडा घाट और नालागड पंजाब में से हिमाचल प्रदेश में कब सांत्रित किये गए था 1906 डिसु में दिशंबर 2010 से जनवरी 2011 के पंचायत चुनाओ का निचार ओटमंडल की अन्यक पंचायतों ने किस भूद्धे पर भाहिसकार किया था कर्चम वांगतु जल विद्धूत परियोजना के विरुदूत में तेहला सिक्का किसने चलाया था कहरी सिंग ने बुशहर रियासत का राजा देलत रियासत किस सापना किसने की ते प्रत रिज्व को सोपा था नौ मार ने ठाहर तो 46 को हिमाचल परदेश को से अला के कौन से नधी करती तो तो यम्ना नधी ने अन्यक्स स्थान पर अडल बिहारी बाचक़पई का प्रवसी स्थान है निवास स्थान है तो प्रिड़ी में मनली में जख धार जाख धार किस जिले स्थान पर सिथाफन तो ये सुन्दर नगर में मंडी जिल्य में स्था है जगत सुख और रोई रीच अजायब घर्टिंस से एक से सेम क्वेशन तिबत को कि नौर और स्पिती से कौन सी परवत अश्रिंखर आगलग करते हैं तो जासकर परवसेंखिला अलूग घाटी किसे क् कीजले का मुख्याले सिम्ला में सबसे अधिक दूरी बहा है तो लाहौल पीति जीला का मुख्याले के लांग में भरमार जल बिल पर योजना कीजले कीजन्रा आप सिंद्री भावी नजीए पर छमता 45 मेगावाट चमबा जीले में सोलन लानिमा क्या विर्टी राष्टत इंड़नी मंचलपरदिय सिग्रहा बद पहाव पढ़त हुसा पदहसि' पद्म संभव और तारा की आत्माई टिब्बो के रूप में जदे तेरती तो रिवाल सीर रिवाल सर जील में मंडी राज जिला में बड़ी संख्या में पत्रीले जरने कहां पाई जाते हैं तो चंबा में इमाचल परदेस का कुलू जिला किन पांच जिलों से गिरा है तो ल खेल मुर्ती लाहॉल स्पिटी में पाई जाने वाली ज़ाने वाली किसकी नसल है तो घोडे की नसल है नेक्स्क्क क्कषिन की बात करें Imajl परदेस के दक्षिर पूर्व में कौन सा राजय सितर में तो उत्रा काणड राजय स्पिट है किस दर्रे के चोगो चउराहे to मिल आने वाला दर्रा कहते हैं तो जासकर लद्दाक, स्विति और लाहॉल के सडकी ही मिलती है तो बाला लाचा दर्रे को नेक्स्ट की बात करें तो रास बिहारी बोस कुछ समय के लिए कहां पर ठेह रहे तो सिम्ला में सिम्ला के निकट सित हेम कुछ पैदे किस भावन के नाम से जाना जाता था तो फ्रेंस डैंस फोली, डैंस डैंस फोली के नाम से रभीगड रियासत वर्तमान में किस जिले में सिर्फेंट तो सिम्ला में दूरी चंद के ने की थी स्थापना तो आप कन्फिज भूने तो यह का एक नाम है, ठीक है, नेक्स सविशन तिलोडधार कहां पर तो यह सिर्मा और जिलेंस सित है, नेक्स सविशन की बात करें, तो नेक्स सविशन में क्या पूचा के देखिए, स्ताहान में रादनी ताल बाग किस राजा ने अपनी क्योथल घ अधी मानव जाती पर राज करते हैं फिर भी हमें नास्ते का समय ने मिल जाता है। मंडी के कि राजा ने चुप रहना बरदान सिधान्त को अपना आपने दर्बार्यों अधिकारियों में इस सिदान्द को विक्षित करने का निर्प्रत्न किया है तू सुर्मासेह न, तेरा सुजानपुर को राज़ानी के रूप में विक्षित करने का श्रे किसे कहत है तो सराजा संसार-चंड को, कोट कल्ह कहलूर कि रानिया कुम-कुम Deve और धन-व। सेणी कि हमीरपूर्ण जिले के किस स्थान पर मंडी के राजा इश्वरी सेन को बंदी बना कर रखा था तो नादौन में जलोरी जलोडी दर्रा कहां पर स्थान पर कुल्लू में उचाए 33135 मिटर है तुड़ाः वने जिव अभ्यार काप राते हैं चमबा में 400 वर किलोमेटर। शिकर बेहु और मुकुर बेहु पर चोटिया के जिलो में उचाए शिकर बेहु का 6200 मिटर है मुकर बेहु का 6070 मिटर है। सिर्मा जिले का मुख्याल है कितनी उचाई पर स्थान तो 2106 मिटर की सिर्मा और जिले की सिमाएं हिमाचल परदेस के अन कितने जिलों को स्पर्स करते हैं तो दो जिलों को सिमला और सोलन को, चमा जिले की सिमाएं भी दो जिलों को स्पर्स करते हैं कांगडा और लाहौल स्पिती जिले को, भारत का प्रतम जिवासमों उप्पोन कहा परते हैं सिर्फ मौर जिले में सुकेती जिवासनु पार्क में दाशाहट जील का कहां प्रतेपन तो ही मंडाली के पास कुलु जिले में एक लोगपरी हिमाचली मिथक के अनुसार हुए स्थान जहां रुद्र अपना आयूध शाला से विद्धु प्रत्वी पर परसाजित करने के लिए प्रकट हुए थे हुए स्थान दो नदियों के संगम पर रहे सी थे है वह कौन-कौन सी नदिया है तो व्यास और पार्कुत किनारे सितर रावीन यादी के किनारे सितर रणजीर सागरवांग शिमला और सिर्माओर के मीच कौन से परवाट चोटी है सित है तो चूटधार सारपरवाट चोटी उचाई 13647 वर्दधार पांच में हिमाचल प्रदेश का राज पक्षी कौन सा था तो मोनाल अब जुज किया था वहाब विलासपूर के किस गाउं से संब्धी था तो भाद रूग गाउं से संब्धी था हिमालायान पहाड़ी राज्य प्रांतिय परिशत ने 1948 में आलपकालीन सहरकार की व्यवस्था की जिसमें प्रसदपर्थम अध्याक्ष कौन से पर सीवानंद रमौल बैट के दमदमा महल का निर्माड किसने करवाया था सूरज से ने महादुर्पूर विलासपूर के किस राजा की गृष्म कालीन प्रस राजधानी थी विजय चंद की कालीन बुनाई चेंदर चंबा के किस स्थान पर सितेपन तो ये अंसर हो जाएगा आपका डलहोजी में चिना किसी भी एक्जाम के लिए helpful बने वाले हैं जीके के इतने important questions आपको हिमाजल प्रदेश के कभी नहीं मिलने वाले हैं friends उस video को बहुत ज्यादा शेर करिएगा और एक like करना तो बनता है भाई लोग एक like के लिए मैं बेकरार रहता हूं एक share के लिए बेकरार रहता हूं इतना टापिक के उपर परावलम हो रहे हैं तो मैं उसके उपर वीडियो अच्छे से बना दूगा thank you friends thank you for watching वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धनिवाद मिलते हैं next वीडियो हम तब तक लिए जाहिंद बंदे मात्र धनिवाद